हाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पे चर्चा करने जा रहा हूँ। और ये मुद्दा है basically low rise versus high rise apartment, क्योंकि काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहती है जब वो अपने लिए घर देख रहे होते हैं कि हमें Low-rise Apartment में जाना चाहिए या High-rise Apartment में जाना चाहिए। तो पहले तो दोस्तों, Low-rise Apartment क्या होते हैं, High-rise Apartment क्या होते हैं, उनको समझ लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो पहले के दौर था, जो पहले का समय था, उस टाइम में सिंगल स्टोरी घर बना करते थे हर जगह पर। और जैसे जैसे लोगों की डिमांड, बेसिकली जैसे फैमिली बढ़ती गई और डिमांड बढ़ती गई, तो वो दो मंजिला, तीन मंजिला, चार मंजिला, इस तरह से चीज़ें उसी में ही बढ़ती गई। और तो फिर उसके बाद जैसे शहर और शहरीकरण हुआ, शहरीकरण, लोग गाँव से शहरों की तरफ बढ़े, तो शहरों में जो ज़मीन थी वो लिमिटेड थी, तो उसको देखते हुए शहरों में अब इसको मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स में कन्वर्ट कर दिया गया। मतलब मल्टी स्टोरी बनने लगी, पहले दो तीन चार मंजिलें थी, वो अब मल्टी स्टोरी देखने को गई, तो सौ सौ मंजिलें तक भी आप देखेंगे कि आपको चीज़ें देखने को मिलती है। तो बेसिकली जो भी पंद्रह मंजिला से ऊपर जो भी इमारत बनती है उसे Highrise की कैटेगरी में डाला गया है, और जो पंद्रह मंजिला से नीचे जो भी इमारत रहती है उसे हम mid basically mid mid range की कैटेगरी कहते हैं, मिड मिड रेंज में डालते हैं। और उसके बाद जो तीन या चार मंजिला जैसे जो बनती है इमारतें, उसे हम Low-rise category के अंदर डालते हैं। तो दोस्तों, ऐसा ही कॉन्सेप्ट अब चल रहा है, खासकर स्पेशली अगर हम Gurgaon के रियल एस्टेट के ऊपर बात करते हैं तो अभी आपने देखा होगा कि Highrise और Low-rise में काफ़ी सारे Apartment आ रहे हैं और आए हुए हैं और आगे भी आते ही रहेंगे। तो दोस्तों, अब जो कॉन्सेप्ट है उसी के आधार पर अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको क्लैरिटी मैंने दे दी कि Highrise क्या होता है, Low-rise क्या होता है। अब जो कन्फ्यूजन रहती है लोगों को कि अब हमें Low-rise पे जाएं या Highrise पे जाएं, तो देखिए दोनों की अपनी खूबियां हैं, दोनों के अपने नुकसान हैं। तो आज इस वीडियो में हम उन्हीं का विश्लेषण करेंगे, उन्हीं के ऊपर चर्चा करेंगे, तो जिससे एक आपको एक हद तक क्लैरिटी हो जाए कि हाँ, मुझे Low-rise Building के साथ या Low-rise Apartment के साथ जाना चाहिए या मुझे High-rise apartments में अपने लिए फ्लैट बुक करना चाहिए। तो दोस्तों, पहले हम Low-rise से स्टार्ट करते हैं और Low-rise के अंदर प्रॉज की बात करते हैं, या प्रॉज या खूबियाँ जो उनकी होती हैं उसके ऊपर चर्चा करते हैं और बताते हैं कि इसके अंदर Low-rise में आपको क्या खूबियाँ देखने को मिलती हैं जो Highrise से इसको अच्छा बनाती हैं।
तो देखिए दोस्तों, Low-rise जो फ्लैट होते हैं वो लो मेंटेनेंस होते हैं। इसमें मेंटेनेंस थोड़ी कंपैरेटिवली कम होती है हाई Highrise Apartment से, आ, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो लिफ्ट का भी उपयोग होता है वो लिमिटेड होता है। तीन चार से फ्लोर होते हैं, हम लोग मेनली लिफ्ट का यूज़ कम करते हैं। जितनी यूजेस कम होगी किसी चीज़ की, मशीनरी है तो उतना उसका चांसेस कम है ख़राब होने के भी, मतलब एक लिमिटेड यूज़ होगा तो। आ, तो देखा गया है कि कंपैरेटिवली और साफ़ सफाई करना भी इतना मुश्किल नहीं होता है। तीन से चार फ्लोर जहाँ की बहुमंजिला इमारत में साफ़ सफाई करना, रख रखाव रखना, तो देखा गया है कि इसका जो मेंटेनेंस है कंपैरेटिवली लो रहता है आ, अगर हम कंपेयर करें Highrise से। फिर फायर सेफ्टी नॉर्म्स बड़ा कंप्लाई करना यहाँ पे आसान हो जाता है। ज़्यादा हाइट नहीं होती बिल्डिंग्स की। इन केस ऑफ फायर आपको मतलब आप फिर भी सेफ आउट आराम से कर सकते हैं, आ, क्योंकि इतनी हाइट नहीं है। और हाइट में जो ऑब्वियसली आपको पता ही है कि जब हाइट कहीं होती है किसी बिल्डिंग में और वहाँ पे फायर ऐसे बस्ट आउट हो जाए या फायर लग जाए तो वहाँ पे जो सेफ्टी सिक्योर करना लोगों को बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है, बल्कि Low-rise में ये प्रॉब्लम देखने को नहीं आती है। और तीसरा अगर हम बात करते हैं तो Low-rise की बेसिकली देखा गया है रीसेल वैल्यू भी कंपैरेटिवली थोड़ा हाई रहती है Highrise से। क्यों? क्योंकि Low-rise जो होता है उनको कंपैरेटिवली मेंटेन करना इजी होता है और यहाँ पे मेंटेनेंस के इश्यूज़ कम देखे जाते हैं और वेयर एंड टीयर कम देखा जाता है। तो जब आपकी सोसाइटी मेंटेन दिखेगी, वेयर एंड टीयर कम दिखेगा, तो ऑब्वियसली आपकी जो रीसेल वैल्यू है वो कहीं ना कहीं बढ़ेगी और एक अच्छी खासी रीसेल वैल्यू भी आपको वो Low-rise जो Apartment है वो दे के जा सकता है in comparison to High Rise Apartment. और ऐसे ही अगर हम बात करते हैं तो जैसे आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखा गया है कि जब Low-Rise Apartment में आप रहते हैं तो आप इजी टू जो होता है ना ला अब आप ज़मीन का कह लीजिए, मेन ज़मीन का एक्सेस इजी होता है आपके पास। जो भी एमिनिटीज़ होती हैं वो ऑब्वियसली जैसे क्लब हाउस है, आपका पार्क है, वो ईज़िली आप एक्सेस कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा टाइम वेट नहीं करना पड़ता, लिफ्ट का वेट नहीं करना पड़ता। बच्चों को स्कूल के लिए वैन आ रहा है तो वैन में छोड़ना है तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। क्योंकि कई बार देखा गया कि Highrise Apartment में ये मैंने नोटिस किया है आ, कि कई बार बच्चों की वैन आ जाती है, टाइम होता है बट टाइम से चीज़ें हो नहीं पाती, क्योंकि कई बार हम लिफ्ट का ही आ, वेट करते रहते हैं। तो एक देखा जाए तो कंपेरेटिवली थोड़ा इजी होता है चीज़ों को एक्सेस करना अगर आप Low-rise फ्लोर्स में रहते हैं। अब इसमें कुछ देखिए खामियां भी हैं, कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं Low-rise फ्लोर्स में, तो उसके ऊपर भी चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए सेफ्टी का जो इशू रहता है बेसिकली ये आपके जो फ्लोर्स आ रहे हैं, Deendayal के फ्लोर्स आ रहे हैं या सोसाइटी कॉन्सेप्ट के अंदर जो चीज़ें आ रही हैं वहाँ तो नहीं है ये वाला इश्यूज़, बट जैसे जो नॉर्मल Builder फ्लोर्स है, क्योंकि यहाँ पे मैं और सबको कम एक Low-rise सारी कैटेगरी वाले ले रहा हूँ, तो मैं जो Builder फ्लोर जहाँ पे सोसाइटी का कॉन्सेप्ट नहीं है तो उनको भी साथ में ही सम्मिलित कर रहा हूँ। तो वहाँ पे देखा गया है कि प्रॉब्लम रहती है, सेफ्टी इश्यूज रहते हैं, थेफ्ट की दिक्कत रहती है, क्योंकि Low-rise Building होती है ईजिली वहाँ पे चोरी होने का भी एक डर भय बना रहता है। और बाकी फ्लड इश्यूज़ है, जैसे कि मान लीजिए पानी भर जाएगा, आपका Low-rise है और स्पेशली अगर ग्राउंड फ्लोर पे अगर आपकी यूनिट है तो वहाँ पे आपको देखा जाए कि ज़्यादा दिक्कतें फेस आउट कम करनी पड़ती हैं in case of flood, in case of heavy rainfall in comparison to High-rise Building. और आगे बढ़ते हैं तो जैसे एक आपको एक व्यू नहीं मिलता है, जो एक जैसे सिन एक प्रॉपर वेंटिलेशन या सनलाइट का थोड़ा अभाव रहता है Low-rise Building में, और एक अच्छा व्यू नहीं मिल पाता सोसाइटी का, जो कि आपको High-rise Apartment में देखने को मिलता है। और दोस्तों ऐसे ही अगर हम आगे बढ़ते हैं, अब Highrise के ऊपर चर्चा करते हैं तो यहाँ पे चीज़ें उल्ट हो जाएंगी। तो हम इसके प्रॉज या इसकी खूबियों के ऊपर चर्चा करते हैं High-rise Building के। तो यहाँ देखेंगे कि आपको क्लीन एयर मिलेगी, वेंटिलेशन अच्छा मिलेगा, नॉइज़ पॉल्यूशन थोड़ा कम मिलेगा और नेचुरल जो लाइट है वो आपके फ्लैट में ज़्यादा अच्छे से आएगी। आपने देखा भी होगा कोई भी Highrise जो Building है वहाँ पे आपने देखा होगा कि वहाँ पे आपको नॉर्मली लाइट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लाइट आपके फ्लैट में नेचुरल जो लाइट है वो अच्छ-, अच्छे तरह से आ जाती है। और तो क्योंकि Highrise जो Building होती है वहाँ पे फ्लैट जो होते हैं वो कंपेरेटिवली थोड़ा सा दूर होते हैं एक दूसरे से, Building जो होते हैं टावर्स दूर होते हैं, तो जिससे कि नेचुरल लाइट अच्छे से आपके फ्लैट के अंदर पहुंचती है। और दूसरा दोस्तों प्राइवेसी भी अगर हम देखें तो प्राइवेसी भी यहाँ पे देखा गया है कि प्राइवेसी भी जो है, जैसे मैंने बताया कि टावर्स यहाँ पे दूर होते हैं in comparison to Low-rise. जैसे Low-rise में आप देखेंगे कि आमने सामने टावर्स होते हैं तो क्या होता है कि एक दूसरे के घर में ताका झांकी हो सकती है और भाई चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लोज़ होती हैं तो पता रहता है कि हाँ इसके घर में क्या इश्यूज़ चल रहे हैं। तो उस तरह से अगर प्राइवेसी को भी देखा जाए तो प्राइवेसी भी यहाँ पे Highrise में जो आपको in comparison to Low-rise एक अच्छी खासी प्राइवेसी मिलती है। और सिक्योरिटी और सेफ्टी को भी देखें तो जैसे मैंने बताया कि अब जो कंपैरिजन ऑल्दो वैसे जो आप जो Deendayal के फ्लोर्स आ रहे हैं उनमें तो ये सब प्रॉब्लम नहीं है, सिक्योरिटी उसके इश्यूज़ नहीं है, सेफ्टी के इश्यूज़ नहीं है, बट हम यहाँ पे जो कंपैरिजन कर रहे हैं पूरा Low-rise versus High-rise जो Apartment पूरे सबको ले रहे हैं, जहाँ पे Builder फ्लोर्स को भी हम कंसिडर कर रहे हैं, तो वहाँ पे देखा जाए तो उसके कंपैरिजन में आपको Highrise में सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ज़्यादा मिलती है, क्योंकि आपके गेट पे भी गार्ड होता है, आपके टावर के नीचे भी गार्ड होता है और आपकी मर्ज़ी के बिना बेसिकली आपके फ्लैट में कोई एंट्री नहीं कर पाता है। तो ये पहले तो खैर कॉन्सेप्ट ये Highrise में होता था, बट अब ये Low-rise में भी आ चुका है। तो खैर फिर भी मैं इन कंपैरिजन टोटल टोटलिटी में कर रहा हूँ, तो इसलिए इस चीज़ को मैं यहाँ पे कंसिडर कर रहा हूँ। और दोस्तों ऐसे ही आगे बढ़ते हैं तो अब इसके अंदर कुछ कमियाँ भी हैं, उसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं कि Highrise में जो कमियाँ हैं कि क्या कमियाँ रहती हैं। और अब जैसे बेसिकली हमने चर्चा करी थी Low-rise में कि यहाँ पे फायर के जो सेफ्टी नॉर्म्स है कंप्लाई करना बहुत आसान है, ऐसे ही Highrise में ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। इन केस ऑफ फायर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें फेस आउट करने को मिलेंगी, और स्पेशली अगर आपके घर में कोई हैंडीकैप्ड है या पेट डॉग वगैरह कोई इस टाइप के हैं तो आपको Highrise में अगर आप कम रह रहे हैं और इन केस ऑफ फायर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें, बच्चे हैं तो देखने को मिलेंगी, क्योंकि जब फायर होता है या इस तरह की कोई इमरजेंसी कंडीशन होती है तो आपको पता है एलिवेटर काम करना बंद कर देते हैं और आपको स्टेयर केस का यूज़ करना पड़ता है। तो इमरजेंसी के केस में खैर Highrise जो है वो काफ़ी डेंजरस हो जाते हैं। और ऐसे ही कंस्ट्रक्शन के ऊपर आ जाते हैं तो construction cost basically high rise building को मेंटेन करना ही आ, मैंने जैसे अपने आ, पहले भाग में चर्चा करी वीडियो के कि महँगा पड़ता है, मेंटेनेंस भी महँगा है और यहाँ पे कंस्ट्रक्शन भी चीज़ें महंगी पड़ती है, क्योंकि जितना Building ऊपर जाएगा उतना ही उसका डिगिंग नीचे की तरफ जाता है। तो मतलब एक तरह से कहें कि अगर आप चौदह या पंद्रह माला का कंस्ट्रक्ट कर रहे थे कम से कम पाँच से छः माला नीचे भी आ, उनको कंस्ट्रक्शन करना पड़ता है, उसकी नींव बनानी पड़ती है, क्योंकि लोड बहुत होता है Building में। तो इस तरह से कंस्ट्रक्शन जो कॉस्ट है वो Highrise Building में बढ़ जाती है, जिससे आपने देखा भी होगा कि जो Highrise के फ्लैट्स हैं, जो Highrise Building में जो फ्लैट्स मिलते हैं वो आपको comparatively on higher side of prices मिलते हैं in comparison to Low-rise. और दोस्तों वही आगे बढ़ते हैं तो वही मेंटेनेंस का पार्ट आ गया। मेंटेनेंस यहाँ पे हाई रहती है, जैसे कि पूरी Building है उसको मेंटेन करना और रख रखाव रखना, फिर उसके बाद उसको मेंटेनेंस में आपको पता ही काफ़ी डेंजरस होता है बाहर से Building को मेंटेन करना, वियर एंड टीयर हो जाता है, तो वहाँ पे जो लेबर कॉस्ट है वो काफ़ी बढ़ जाती है, क्योंकि लेबर के लिए भी काफ़ी डेंजरस होता है इस तरह की बिल्डिंग्स को मेंटेन करना। तो यहाँ पे जो कॉस्टिंग है, मेंटेनेंस की जो कॉस्ट है वो आपका अपर हैंड ही रहेगी in comparison to Low-rise building. और चौथा और लास्ट जो मैं यहाँ पे कौन या कमी देख रहा हूँ वो देख रहा हूँ basically in case of earthquake. तो इन केस ऑफ अर्थक्वेक जो Low-rise है वहाँ पे आ, आप, मैं कहूँगा ये तो नहीं कह सकता कि हाँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेफ़ है, बट वहाँ पे आप फिर भी सेफ़ हो सकते हैं, क्योंकि आ, इतना आपको मतलब बेसिकली नीचे नहीं आना Building से, फटाफट आप स्टेयर केस यूज़ कर सकते हैं। इन केस ऑफ इमरजेंसी आप मतलब बचने के चांसेस जो होते हैं, कुछ तरह की भी इमरजेंसी आ जाए, चाहे वो फायर हो चाहे अर्थक्वेक हो, तो वहाँ पे देखा जाए तो Low-rise में चांसेस ज़्यादा है in comparison to Highrise. क्योंकि Highrise Building में आपने देखा होगा कि भाई चौदह पंद्रहवें माले पे अगर कोई रह रहा है और इन केस ऑफ फायर या इन केस ऑफ अर्थक्वेक उसका नीचे आना पॉसिबिलिटी बहुत कम हो जाती है, तो वो एक मेजर कंसर्न है। और आजकल जैसे दिल्ली एनसीआर की अगर हम स्पेशली बात करते हैं, क्योंकि हम गुड़गांव रीजन की Property कवर करते हैं, तो यहाँ पे आपने हाल फिलहाल में तुर्की में आए हुए अर्थक्वेक के बारे में तो हर किसी ने सुना ही होगा। और जिस तरह से तुर्की में अर्थक्वेक आया है, चीज़ें हुई हैं, तो वो बड़े भयावह है और डर लगता है अब तो <laughs> एक Highrise के अंदर, Highrise कॉन्सेप्ट के अंदर अपने लिए घर बुक करना, मतलब मुझे तो डर लगता है। बाकी आप लोगों की पता नहीं अपनी क्या राय है, क्या आप लोग क्या सोचते हैं, आप अपनी राय भी आ, दे सकते हैं कि आपको भी आ, जो उस तरह की जो सीन देखे आपने, बिल्डिंग्स कोलैप्स हो रही थी पूरी की पूरी, तो उनको दे, देख के मन विचलित हुआ और आपके कहीं ना कहीं विचार चेंज हुए और आपने Low-rise को कॉन्सेप्ट को ज़्यादा आप प्रेफर करेंगे रादर वो रादर देन Highrise, वो चीज़ें देख के। तो मेरा तो मन पहले था, मैं मतलब आपसे मैं डिस्कशन करूँ कि हाँ मैं Highrise को भी कंसिडर कर रहा था, बट जब से वो चीज़ें देखी और तो मेरा मन जो विचार है वो Low-rise की तरफ ज़्यादा कम आया है। बाकी ऐसा देखा जा रहा है कि भी नए जो बिल्डिंग्स आ रही हैं, नई जो कंस्ट्रक्शन आ रही है, माइवन कंस्ट्रक्शन आ रही है जैसे, तो होपफुली यहाँ पे जो सेफ्टी नॉर्म्स है वो देखे जा रहे हैं, अर्थक्वेक रेजिस्टेंस Building देखी जा रही है, क्योंकि पहले की बिल्डिंग्स जो थी जिस तरह से वो रेड ब्रिक्स पे बनाई गई हैं और कितने उसके अंदर सेफ्टी नॉर्म्स देखे गए हैं नहीं देखे, इसके बारे में तो खैर देखिए कोई जानकारी नहीं प्रॉपरली है किसी के पास और कोई इतनी जानकारी प्राप्त नहीं कर सकता है। बट होपफुली जिस तरह से ये मिस हैपनिंग हुई, तुर्की में हुई, सीरिया में हुई, तो अगर उसको देखते हुए गवर्नमेंट हमारी सतर्क रहे और Highrise Building के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन क्वालिटी है उसके ऊपर बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। इवन दो तो Low-rise में भी नहीं करना चाहिए, बट Highrise में जहाँ ज़्यादा रिस्क है तो वहाँ पे तो कंस्ट्रक्शन जो होती है क्वालिटी वो बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करनी चाहिए और एक सेफ्टी नॉर्म्स जो होते हैं वो कंप्लाई बहुत इम्पॉर्टेंटली होते होते हो जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि हमारा वैसे भी दिल्ली एनसीआर जो है हाई सेस्मिक जोन में है। यहाँ पे आपने पता ही है हाल फिलहाल में जो वैज्ञानिकों ने भी चेतावनी दी है कि यहाँ पे भी तुर्की जैसा कभी भी अर्थक्वेक आ सकता है। तो उस तरह से देखा जाए तो मैं थोड़ा यहाँ पे Low-rise की तरफ जाऊँगा। बाकी आपकी क्या राय है, आप क्या समझते हैं, आप अपनी राय भी दे सकते हैं। आपको Low-rise पसंद है तो आप Low-rise कमेंट करें, आपको Highrise पसंद है तो Highrise कमेंट कर सकते हैं। तो मैं जान जाऊंगा कि आपकी राय क्या बनती है। और दोस्तों हाँ, जैसे ही हम अभी चर्चा भी कर रहे हैं तो Low-rise कॉन्सेप्ट में चीज़ें अब जैसे सोसाइटी के कॉन्सेप्ट में आ रही हैं तो आप उन्हें कंसिडर कर सकते हैं। Deendayal के अंदर चीज़ें आ रही हैं, अभी भी Deendayal ऑल्दो Suspend हो गए हैं लाइसेंस, जो आगे फर्दर जो लाइसेंस है वो Suspend कर दिए हैं टीसीबी ने, जो Gurgaon और हाँ, फरीदाबाद के लिए Deendayal के, बट जिनको ऑलरेडी लाइसेंस मिल गए, लेटर ऑफ इंटेंट मिल गए हैं, वो, वो उनके Project आएंगे। तो उसी के बिहाफ पे जैसे सिग्नेचर का भी सेक्टर 93 में एक Project आएगा, एक सेक्टर 79 में Project आ रहा है Low-rise कॉन्सेप्ट में। ऐसे ही एमआरजी का सेक्टर 106 में Deendayal के अंदर फ्लोर्स का कॉन्सेप्ट लेके आ रहे हैं। और ऐसे ही वो ट्रू हैबिटेट करके एक Builder है, उनका भी सुना है, जो एक सेक्टर 112 में वो भी कुछ Low-rise फ्लोर्स का कॉन्सेप्ट लेके आ रहे हैं। तो देखा गया कि यहाँ पे गवर्नमेंट भी जो Low-rise को ज़्यादा बढ़ावा दे रही है, तो शायद कुछ रीजंस हो सकते हैं इसके पीछे, क्या पता गवर्नमेंट की क्या सोच है, या गवर्नमेंट भी चाहती है कि Low-rise डेवलपमेंट ज़्यादा हो रादर देन Highrise. तो मैंने देखा है कि in comparison to low rise high या high rise sorry low rise के लाइसेंस ज़्यादा मिल रहे हैं। और Deendayal के कॉन्स में भी Deendayal अब बंद हो गया है, Deendayalpolicy बंद हो गई, बट मुझे नहीं लग रहा है कि Low-rise के लाइसेंस बंद हो जाएंगे। हो सकता है कि वो किसी और नेम से आएँ या किसी और तरह के डेवलपमेंट में आए, बट आ, मुझे लग रहा है कि अभी भी Low-rise डेवलपमेंट को ज़्यादा गवर्नमेंट प्रमोट करेगी, क्योंकि गवर्नमेंट को भी कहीं ना कहीं पता है कि दिल्ली एनसीआर का जो रीजन है वो हाई सेस्मिक जोन में है, और अगर हम Highrise डेवलपमेंट को ज़्यादा प्रमोट करते हैं तो कहीं ना कहीं इससे इन फ्यूचर अब कोई अच्छा हैवी अर्थक्वेक आ जाता है तो नुकसान जो है वो ज़्यादा हो सकता है। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। आ, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो में जो दी गई जानकारी वो पसंद आई होगी, और एक ये जो जानकारी इससे आपको एक हद तक एक डिसीजन बनाने में ये का आपको मदद करेगी कि आपको Highrise Apartment में जाना चाहिए या Low-rise Apartment लेने चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो जो है ये काफ़ी हद तक क्लैरिटी देने में कामयाब रहा होगा। और दोस्तों देखिए, तो ये आपको वीडियो अच्छा लगा है और आपको इससे क्लैरिटी मिली है तो इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। और जो लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल से वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेशन और इस तरह के नॉलेजेबल फैक्ट्स के साथ जो वीडियोस हैं वो लगातार मेरे चैनल पर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को यहीं पे अंत कर देते हैं और अब आपको जल्द मिलेंगे इसी तरह के नॉलेजेबल और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye and take care.